हेई अप्रोट पीपल वाल्किन टीम चैनल लेकर आपके फैट को रिड्यूस करेगा आपके वेट को रिड्यूस करेगा आपके पेट के आज जो बाजी जबी चर्बी लोर आप्डोमें में जबी चर्बी को कट करने में हैं बहुत ही एफटिव यह ड्रॉंक है अगर आप इ बहुत बड़ा अंतर आया है आपके रातों की नीद इंप्रूव हो गई है काफी टाइम बार ही होता है कि रातों को नीद जल्दी नहीं आती है इन सोमिया की इसूस होते हैं और प्रॉपर नीद कंप्लीट नहीं हो रही होती है 6-8 आर की जो कि बहुत ही इंपॉर्टिन हो आप में बहुत जल्दी असर करेगा और आपके बॉड़ी से एक्स्ट्रा जमी वी चर्वी को हटाएगा ऐस विल्स वाटर एटेंशन रिद्यूस करेगा ब्लॉटिं की इशूस भी अगर आपको होती है तो वह भी हटाएगा इसके साथ गैस और एसल्टीज की इशूस भी मैं आप लोगों को दिखाती हूं कौन सा वो ड्रिंक है सो गाइस यह वो ड्रिंक है सिर्फ और सिर्फ आपने एक कप एक दिन में लेना है रात को सोने से पहले कब लेना है किस तरीके से लेना है और कैसे बनाने सब कुछ मैं आपको आगे वीडियो में बताती हूं पहले मै यह दो प्सकोर अगज जस्ति यूरा फ्सकिटे सबूरे कर दो एक रघर भाओ टूला टो जीर खुटत तबसकित की अगा अन भाओ टूल खास आट खर टूल झामगाओ टे एल ठन एक ब्क राओ ट लो स्विण अपर टूल now allow it to boil and now it's time to add the black rock salt it should be very little and now add the half tablespoon of turmeric to it now give it a nice stir and let it boil for five minutes let the water boil until the one and half glass of water remains one glass of water now it's time to off the flame and guys you can see our drink is almost ready it's just time to have it in a glass so guys you just have to take every night this effective super night drink to have a flat and blotting free stomach if you will continue using this super effective drink for two weeks you will see the result very easily okay guys so this drink is very simple every day you have to sleep before 10 hours 1-10 hours of water you will have to drink just one day and you will see that your metabolism is fast and boost immunity is fast and boost your body will be reduced in your body so it will be reduced in your body it will be reduced in your lower belly it will be reduced in your body so it will be reduced in your body so you will see that your body is fast and healthy in your body so it helps your body to reduce it also insomnia issues that you will not get proper needs and immunity very slow metabolism is very slow as you follow low calorie diet so you will still have no diet work or weight लिएट बढ़ता चला जाता है तुछ से पाहने जो चीज जो हमने इस ब्रीम में डाले है वह है अजवाहिन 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 के बारे में आपको मंभी भी आपको बताती हो अर्ष्राइटिस पेंट में भी हमारा ये अजवाइन काफी मदद करता है और बैली एरिया में जही चल्बी को कट करने में बहुत है फैकंड इंगेंट इस जीरा जीरा घरता है पाइल के शुझ अगर आपको हैं अगर वहाइल सब्सक्राइब दाती में अदंपर इस इस घरती है एक दम घरता तो इसको एक दम खतम होते है डाइजेशन आपकी इंप्रूव ओन्योंटि बुस्टाइब होती है वीपी और शुगर इशुझ को भी सॉफ करन नहीं कर पाते हो तो फिर यह आपके लिए बहुत अच्छा इंग्रीडिएंट मांगेता है जीरा थाओ इंग्रीडिएंट इस ब्लाक सॉल्ट हमारी गैस किशू पहुत जल्दी पटापट से काम करता है जब यहाओ गैस किशू अपकी मम्मी कभी ना कभी आपको काली नमग जरूर बोलिए कि लिखाओ उससे आपका गैस बहुत तुरंट ठीक हो जाता है तो आपके गैस के इशू ब्लॉटिंग के इशू इसके साथ साथ यह आपके वेट लॉस में बहुत हैप करता है क्योंकि आपके डैसिशन को इंपूब करेंग तो आपका वेट लॉस होगा इ पूरा रात आपको गैस की इशूज होंगी प्रॉफर स्लीप नहीं हो पाएगा हार्ट बर्न होगा एसिटी होगा पेट में गैस बनेंगे एस ब्लॉटिंग इशूज पूरा हकता पो लेगी तो यह ड्रिंक आपके इस इस इशू को डफिनेटली क्योर करती है तो इस तर् मिला के सो जाओ ताकि इससे आपकी नीन इंप्रूव होगी आपी कॉंस्टिपेशन की इशू सौर होगी तो इसी तरह से यह आपकी इम्म्यूनिटी भी बूस्ट करता है मूड अच्छा करता है और आपके डायजेशन को भी इंप्रूव करता है लास्ट फिफ्ट इंग्र जिंजर के लिए क्या ही बता हूँ क्योंकि जिंजर की सब फाइदा जाते हैं फैट को बंड करने में जिंजर बहुत असरदार होता है कोई भी ट्रडिशनल टी बनती है अईरवेधिक टी बनती है उसमें हमेशे जिंजर एक पार्ट रहा ही है क्योंकि चाहे आप लीविल को लोड दान करने में हिल्फ जिंजर के लुटिमें एक्स्ट्रा आपकी हमेरिशन बाइप लगिन ऊदेन हानोट करी बाटाने में अच्छा पेजल यह कर दो और अट पर टलाले को ब्रेक करने में हमनेने जाने लिए उसमें अशो अकर बंड जाता है नहीं था और अगर आपके नीर नहीं आती है कि आपको डादिश नहीं रहते हैं तो अगर आपके वेट लॉस में पूरा पूरा असल पड़ता है क्योंकि ह्या आपके हार्मोनल होते हैं पुरा दिन वो कुछ भी नहीं खाये या फिर खाये दोने चीज़ों से उनको gas issues हो जाती है और इस वह से को काभी सोचना पड़ते है क्या खाय क्या नहीं खाय तो देखो आप कुछ भी खा रहे हो आपने डॉक्टर के अकॉर्डिंग जो भी आपको सेजिश किया जाए वो आ करना क्या है इसके साथ से आपने एक्स्ट्रा कुछ फिजिकल अक्टिविटी करने का टाइम नहीं है तो फिर भी 30 मिनट का वॉकिंग ब्रिस्क वॉकिंग अपने पूरे रूटीन में एड़ कर लें साथी तर डायेट में आपने कुछ भी उल्टा सीधन नहीं खाना है इस कशना से जाओ सब्सक्रिक फ्रूटी में प्रीक छाओ नहीं है वाइट शूगर को अवईट वाइड करना है यह वाँत इस दृंस्स चीज़ वाइड करना है आप दिखेंगे अगर आप बाहर के पाकट पुद और बाहर के कोई भी चीज़ को अगर आप अबैट करते हैं follow कर ले, so yeah guys this was all for today's video, meet you in my next video and then stay happy and stay healthy, bye bye